नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KAIVALYA ACADEMY पर। देखिए, DrishtiIAS UPPCS का टेस्ट नंबर दो चल रहा है, जिसमें अब तक हमने 50 प्रश्नों के बारे में दो लेक्चरों के माध्यम से बात कर ली थी। आज हम शुरुआत कर रहे हैं आज के लेक्चर का पहला प्रश्न और इस लेक्चर टेस्ट नंबर दो का क्वेश्चन नंबर 51 के साथ। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं, क्योंकि लेक्चर्स को ज़्यादा लंबा न कर लेते हुए ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को डिस्कस करना है। तो बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 51 की और आज के क्वेश्चन नंबर 1 की। शुरू करने से पहले जो मित्र नए हैं वह हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन के निशान को दबाना ना भूलें। चलिए, पहला कथन है, दो कथनों के रूप में पूछा जा रहा है और कह रहा है कि विचार कीजिए। तो पहला कथन है कि भारत में संगीत शैली का प्रारंभिक रूप कव्वाली अमीर खुसरो द्वारा प्रचलित किया गया था और कथन दो है कि इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय ने किताब ए नौरस लिखा, जो हिंदू देवी देवताओं एवं मुस्लिम संतों की प्रशंसा में गीतों का संग्रह है। ब-, पू-, ब-, पूछा जा रहा है कि उपर्युक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। देखिए, जब कौन सा से वाले या है है आ जाए, है या है जैसे प्रश्न आ जाए तो आपको एक साइड लेके चलना है, या तो इधर से पढ़िए या तो इधर से, ठीक। तो बताइए कौन से कथन सही है। ऑप्शन है ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, या फिर ऑप्शन डी न तो एक और न ही दो। चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक, एक और दो दोनों ही कथन सही है। देखिए, अमीर खुसरो जो थे ना, यह कव्वाली के प्रवर्तकों में से एक थे, ठीक है। दूसरी चीज बात करें अगर इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय की, तो इनके द्वारा यह किताब तो लिखी ही गई थी, कि-, किताब ए नौरस। साथ ही साथ जो है इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय जो है यह कहाँ का सुल्तान था, तो इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय यह बीजापुर का सुल्तान था। इसके द्वारा एक नगर बसाया गया था जिसका नाम भी था नौरस नगर, ठीक है। चाहे तो नगर के नाम से किताब को याद कर लीजिए, चाहे किताब के नाम से नगर को याद कर लीजिए, दोनों एक ही बात होगी। हाँ, इस किताब में क्या था इसके बारे में जरूर जानते रहिए कि इसमें हिंदू देवी देवताओं के साथ साथ मुस्लिम संतों दोनों की ही प्रशंसा के गीतों के संग्रहण किए गए हैं, ठीक है, के गीतों का संग्रहण किया गया है कि नहीं। थोड़ा शब्द इधर उधर होते हैं तो उस पर आप लोग अन्यथा मत लिया करिए भाई, लगातार बोलने में कुछ इधर उधर होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 52 है कि निम्नलिखित में से कौन भक्ति आंदोलन से संबंधित नहीं है। ऑप्शन है A Vallabhacharya, B Tukaram, C Tyagaraja अथवा डी नागार्जुन। चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी नागार्जुन जो है यह भक्ति आंदोलन से संबंधित नहीं है। बाकी के तीनों संत यानी कि वल्लभाचार्य, तुकाराम और त्यागराज, यह तीन के तीनों जो है भक्ति आंदोलन से संबंधित हैं। वहीं नागार्जुन का काल कब से कब तक का माना जाता है, तो इनका समय माना जाता है डेढ़ सौ से लेकर के दो सौ ईस्वी तक का काल, दो सौ नहीं ढाई सौ ईस्वी तक का काल नागार्जुन का समय है। इनके एक शिष्य थे, उनका नाम था आर्यदेव। वास्तव में अगर देखा जाए तो यह बौद्ध थे। इनके द्वारा एक सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था जिसे माध्यमिक कहते हैं। किस क्या कहते हैं? माध्यमिक, अथवा इसे ही कहीं-कहीं आप शून्यवाद के रूप में भी देखेंगे।
चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। देखिए यह इन ऐसे प्रश्न ना, इन सभी प्रश्नों के बारे में जो पूर्वालोकन सीरीज चल रही है वहाँ पे डिटेल से, और साथ ही साथ जो यूपीएससी का सॉल्व पेपर चल रहा है वहाँ पर भी इन सब के प्रश्नों के बारे में बात की जाती है। सभी के नाम हर जगह किसी न किसी रूप में आते हैं, ठीक है। तो टेस्ट सीरीज चल रहा है तो यहाँ थोड़ा और जल्दी चल रहा है हमको, इसी वजह से यहाँ थोड़ा शॉर्ट में आपको चीज़ें बताई जा रही हैं। बाकी ज़्यादा जानकारी के लिए आप उन सब वीडियो को भी फॉलो कर सकते हैं। बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि दक्कन के बहमनी सल्तनत के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। ठीक, ऑप्शन है ए अली आबिद शाह बहमनी सल्तनत का सल्तनत का संस्थापक था। ऑप्शन बी है कि तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में बहमनी सल्तनत की स्थापना हुई थी। ऑप्शन सी है कि बहमनी सल्तनत की पहली राजधानी गुलबर्ग थी। और ऑप्शन डी है कि बहमनी सल्तनत को चार प्रांतों गुलबर्ग, दौलताबाद, बरार और बीदर में विभाजित किया गया था। बताइए कौन सा कथन सही नहीं है। देखिए जब ज़्यादा स्टेटमेंट आ जाए ना तो आपको लगे कन्फ्यूजन हो रहा है तो वीडियो को पॉज करने में ज़रा सा संकोच मत किया करिए, वीडियो पॉज कर लिया करिए वहाँ पर। बार बार मैं यह चीज़ आप लोगों को बताता हूँ। तो चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर, पेन ले लूँ फिर बताऊँ, हाँ तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि यह कथन जो है यह सत्य नहीं है। ठीक, देखिए इसकी स्थापना की गई थी, यानी कि बहमनी सल्तनत की स्थापना की गई थी अलाउद्दीन, अलाउद्दीन, ठीक, हसन बहमन शाह के द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा? तो अलाउद्दीन हसन बहमन शाह के द्वारा जो है स्थापना की गई थी बहमनी सल्तनत की। ठीक है, इसके अन्य नाम आपको कहीं कहीं मिलने को देखने को मिल सकते हैं, जाफ़र खान अथवा हसन गंगू। ज़्यादातर आपको हसन गंगू परीक्षाओं में मिल जाएंगे देखने को, हसन गंगू। ठीक है, तीन नाम हैं <clears throat> sorry, कि अलाउद्दीन हसन बहमन शाह द्वारा अथवा जाफ़र खान अथवा हसन गंगू के द्वारा जो है बहमनी सल्तनत की स्थापना की गई थी। बाकी के अन्य कथन जैसे कि तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी, यह भी सही है। हसन गंगू की पहली राजधानी गुलबर्गा थी, ठीक है, और इसने इसका नाम बदल करके क्या रख दिया था, तो गुलबर्गा का नाम इसने बदल करके रख दिया था अहसानाबाद। क्या रख दिया था? अहसानाबाद। गुलबर्गा का नाम बदल करके हसन गंगू के द्वारा रख दिया गया था अहसानाबाद। बाकी बहमनी सल्तनत चार प्रांतों में कौन कौन से, तो गुलबर्ग, दौलताबाद, बरार और बीदर में विभाजित था। ठीक है, याद रहेगी सारी चीज़ें ना। <clears throat> चूँकि गुलबर्गा राजधानी थी तो जाहिर सी बात है महत्वपूर्ण भी रही होगी। चलिए अगले प्रश्न के बारे में बात करते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री ने भारत की पहली साइबर अपराध रोकथाम इकाई साइबर आश्वस्त का उद्घाटन किया। यह परियोजना किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन है A Uttar Pradesh, B Delhi, C Gujarat अथवा डी महाराष्ट्र।
चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी गुजरात। देखिए बात कर लेते हैं इसके बारे में थोड़ा सा आराम से। तो देखिए गुजरात में जो है गृह मंत्री द्वारा तीन चीज़ों का उद्घाटन किया गया था। किसका किसका? एक तो यहाँ दिया हुआ है साइबर अपराध रोकथाम इकाई साइबर आश्वस्त। तो सबसे पहले इसके बारे में बात करते हैं। जैसे कि नाम से स्पष्ट है, यह साइबर अपराधों की रोकथाम के लिए काम करेगा और साथ ही साथ इसके लिए एक डेडिकेटेड हेल्पलाइन सेवा भी होगी। ठीक है, हेल्पलाइन सेवा भी इसके लिए होगी डेडिकेटेड रूप से। ठीक है, इसके अलावा जो अन्य दो परियोजनाएं थी वह कौन-कौन सी थी? तो एक परियोजना है आपकी net rang, N E T R A N G, इसे नेटरैंग बोलते हैं हिंदी में। ठीक है, तो इस नेटरैंग परियोजना में क्या होगा? तो नेटरैंग परियोजना में जो गुजरात के 33 ज़िले हैं उन सभी 33 ज़िलों में एक जगह बनाई जाएगी, कमांड एंड कंट्रोल यूनिट उसको बोला जाएगा। ठीक है, वहीं से उन सभी 33 ज़िलों के सारी चीज़ों पर कमांड और कंट्रोल का काम किया जाएगा। ठीक है, मतलब एक यूनिफाइड रूप में पूरा मॉनिटरिंग की जाएगी उन 33 ज़िलों की। ठीक है, बाकी एक अन्य योजना है वह है Vishwas, V I S W A S है। ठीक, विश्वास, इसका पूरा नाम है वीडियो, पूरे नाम से आप शायद समझ जाएंगे किस बारे में है, video integration and state, video integration and state wide advance security. समझ गए होंगे आप अब सिक्योरिटी क्या है। विश्वास का पूरा नाम क्या है? विश्वास का पूरा नाम है video integration and state wide advance security. इस योजना में क्या होगा, तो इसमें यातायात को लेकर के और इसके अलावा वीडियो एनालिटिक्स, एनालिटिक्स के माध्यम से जो अपराध हो रहा है, मतलब जैसे कहीं अपराध हो गया तो उसकी वीडियोग्राफी जो होगी उसका एनालिसिस भी किया जाएगा। ठीक है, और इसके अलावा जो घटनाएं होंगी उनकी जल्द ही फॉरेंसिक जांच और उन सबका वीडियो वीडियो फॉरेंसिक आदि को बढ़ाने के लिए जो है इस योजना को लॉन्च किया गया। किसको? विश्वास योजना को। मतलब गुजरात में तीन तरह की योजनाएं केंद्रीय गृह मंत्री द्वारा लॉन्च की गई। एक तो साइबर अपराध की रोकथाम के लिए साइबर आश्वस्त था, दूसरे आता है कमांड एंड कंट्रोल के लिए एक योजना आई नेट रैंग, यहाँ हिंदी में लिख देता हूँ नेट रैंग, और तीसरी योजना आई यातायात के प्रबंधन वगैरह के लिए एक तीसरी योजना है, ठीक, उसका नाम है विश्वास। विश्वास ऐसे लिख लीजिए, विश्वास हिंदी में है विश्वास, ये इस पे इंग्लिश में थोड़ी सी स्पेलिंग इधर से उधर हो गई, विश्वास। ठीक है, video integration and स्टेट वाइड एडवांस सिक्योरिटी, ठीक है। आइए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न की तरफ चलने से पहले पेन को थोड़ा सा मोटा कर लिया जाए ना, रुकिए, अब सही हो गया है। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 55 की। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत निर्वाचन आयोग द्वारा 25 जनवरी 2020 को आयोजित 10वें राष्ट्रीय मतदाता दिवस की थीम क्या थी। ऑप्शन है ए इंटेलिजेंट वोटर्स, ऑप्शन है B smart voting for smart voter, option C election literacy for strong democracy और option D vibrant election for strong democracy. चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक, election literacy for strong democracy. यह जो है इस वर्ष की यानी कि 25 जनवरी 2020 को मनाया गया राष्ट्रीय मतदाता दिवस अथवा 10वें राष्ट्रीय मतदाता दिवस की थीम या विषय वस्तु थी क्या? Election literacy for strong democracy. Hindi में अगर बोला जाए तो सशक्त लोकतंत्र हेतु निर्वाचन साक्षरता। क्या हुआ हिंदी में? सशक्त लोकतंत्र हेतु निर्वाचन साक्षरता इस वर्ष की राष्ट्रीय मतदाता दिवस की थीम थी। राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो वह आप प्रश्न से ही देख लीजिए कि यह जो है 25 जनवरी को मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष, ठीक है। किसके द्वारा? तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा। कब से शुरुआत हुई इसको मनाए जाने की? तो इसको सबसे पहले मनाया गया था 2011 में, ठीक। 2011 के बाद से ही हर वर्ष 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे यानी कि एनवीडी को सेलिब्रेट किया जाता है। इस वर्ष की थीम आपको बता दी गई, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न के बारे में। अच्छा एक चीज़ बताइए, निर्वाचन आयोग किसका किसका चुनाव करवाता है? देखिए, निर्वाचन आयोग द्वारा लोकसभा, राज्यसभा, राज्यों की विधानसभा, ठीक, ये एस वी लिख देता हूँ, राज्यों की विधानसभा और राष्ट्रपति, ठीक, आर लिख या र इसलिए लिख दिया क्योंकि राज्य का आर लिख दिया था, ठीक। तो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति इन सबका चुनाव कौन करवाता है? तो इन सबका चुनाव भैया निर्वाचन आयोग के द्वारा किया जाता है। स्थापना कब हुई थी? तो अगर बात की जाए तो इसकी स्थापना भी 25 जनवरी को हुई थी। 25 जनवरी 1950 को यह अस्तित्व में आ गया था। संवैधानिक संस्था है, सांविधिक संस्था नहीं है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को आप स्वयं से पढ़िए और सुमेलित करवाइए। वीडियो को एक मिनट के लिए पॉज करिए और फटाक से सुमेलित करवाइए।
चलिए, अब तक आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा। सही आंसर है गीता रहस्य को लिखा था किसने, बताइए। गीता रहस्य लिखा गया था बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। इंडिया विंस फ्रीडम किसने लिखा था? तो इंडिया विन विंस फ्रीडम लिखा था अबुल कलाम आज़ाद ने। द लाइफ डिवाइन किसने लिखा था? तो द लाइफ डिवाइन लिखा था अरविंदो घोष ने। वहीं poverty and un British rule in India लिखी गई थी पुस्तक यह दादा भाई नौरोजी के द्वारा। ठीक है, चलिए क्रम मिलाते हैं। सबसे पहले ए का हो जाएगा तीन, तीन से शुरुआत एक की हुई, यानी कि सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, फिर से बता दूं तो गीता रहस्य लिखा था बाल गंगाधर तिलक ने, मांडले जेल में लिखा था इन्होंने। यह कहाँ लिखा था? मांडले जेल में जब इनको सज़ा मिली हुई थी तब वहाँ पर इन्होंने यह पुस्तक लिखी थी गीता रहस्य, मांडले जेल में। ठीक है, नेक्स्ट अबुल कलाम, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने क्या लिखा था? तो भैया मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने लिखा था इंडिया विंस फ्रीडम। इसके अलावा the life divine Aurobindo Ghosh क्या करते हैं, 1910 में इन्होंने राजनीति से संन्यास ले लिया। उसके बाद यह चले गए दक्षिण की तरफ। ठीक है, वहाँ पर इन्होंने कई किताबें लिखी। दक्षिण में पौंडीचेरी चले गए थे, जो कि वर्तमान में पुडुचेरी जिसे बोला जाता है, लेकिन उस समय पौंडीचेरी बोला जाता था। यहाँ चले गए, एक आश्रम बनाया, वहीं पे ये रहने लगे। वहाँ पर इन्होंने कुछ किताबें लिखी थी, उनके कुछ नाम बता देता हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स की। एक तो आप यहीं से देख रहे हैं द लाइफ डिवाइन, दूसरे है the ideal, the idol of humanity, humanity, ठीक है, द आइडल ऑफ ह्यूमैनिटी। और एक अन्य किताब थी इनकी essay on Gita, essays on Gita, essay on the Gita. कौन कौन सी किताब हो गई? Essay on the Gita, the idol of humanity और एक अन्य किताब द लाइफ डिवाइन। ठीक है, इन सभी को इन्होंने पौंडीचेरी में अपने आश्रम में लिखा था। बाकी poverty and un British rule in India काफ़ी प्रसिद्ध पुस्तक है दादा भाई नौरोजी की। इसमें इनके द्वारा बताया गया था कि कैसे अंग्रेज भारत का धन लूट करके भग रहे हैं, है कि नहीं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि सती प्रथा का उन्मूलन किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल के दौरान हुआ था। ऑप्शन है A Lord Cornwallis, B Lord Wellesley, C Lord Ripon अथवा डी लॉर्ड विलियम बेंटिक। चलिए इसका सही आंसर है option number D, Lord William Bentinck द्वारा अठारह सौ उनतीस में। कब? अठारह सौ उनतीस में। एग्जैक्ट डेट बताऊं आपको तो 4 दिसंबर अठारह सौ उनतीस को लॉर्ड विलियम बेंटिक द्वारा एक आदेश पारित करके बंगाल में सती प्रथा का निषेध कर दिया गया। बंगाल सती प्रथा अधिनियम पारित कर दिया गया। ठीक है, इसके माध्यम से जो भी ब्रिटिश राज्य थे वहाँ पर अब सती प्रथा को पूरी तरीके से प्रतिबंधित कर दिया गया। ठीक, और इसे आपराधिक नर हत्या माना गया, मतलब जानबूझकर आप किसी की हत्या कर रहे हैं, आपराधिक नर हत्या माना गया।
आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि यह पुरस्कार प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा तथा उनमें वृद्धि के लिए निरंतर एवं महत्वपूर्ण प्रयास करने वाले व्यक्तियों को दिया जाता है। कथन दो है कि इस पुरस्-, इस पुरस्कार प्रकृति संरक्षण हेतु विश्वव्यापी कोष या जिसे कहते हैं क्या, World Wide Fund for Nature, W W F, full form भी हर जगह से जहाँ मिले वहाँ से जानते चलिए, World Wide Fund for Nature W W F के द्वारा प्रदान किया जाता है। उपर्युक्त में से, उपर्युक्त कथनों में से पूछ रहा है कौन सा कथन सही है। ऑप्शन है ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, अथवा ऑप्शन डी न तो एक न ही दो। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक, यानी कि केवल और केवल पहला कथन ही सही है। देखिए गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार को जो है यह पर्यावरण के क्षेत्र में इसको नोबल भी बोलते हैं। सबसे पहले तो ये से जानिए, पर्यावरण के क्षेत्र में इसे नोबल भी बोलते हैं, पर्यावरण लिखा ही हुआ है, नोबल भी बोलते हैं पर्यावरण के संबंध में, ठीक है। बात करते हैं अन्य तथ्यों के बारे में। तो इस पुरस्कार के लिए फंड जो है यह डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के द्वारा नहीं प्रोवाइड किया जाता भैया, यह गोल्डमैन का अपना एक फंड है, वहीं से इस पुरस्कार को प्रोवाइड किया जाता है या फिर दिया जाता है, जिसकी स्थापना की गई थी 1989 में, ठीक है। 1989 में इसकी स्थापना रिचर्ड गोल्डमैन और समाज सेवी, इतना डिटेल में नहीं पूछेगा, है कि नहीं। आइए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। वैसे इस प्रश्न को पूछेगा ही नहीं, इस प्रकार के प्रश्नों को। नेक्स्ट बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। देखिए तब भी निश्चिंत होकर के नहीं चलना है, थोड़ा-थोड़ा जानते हुए चलिए, कोई बुरी बात नहीं है हर प्रश्न के बारे में, ठीक है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि रोहतांग सुरंग का ना, रोहतांग सुरंग का नाम पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखा गया है, यह किन दो स्थानों को जोड़ता है? ऑप्शन ए है मनाली और लेह, ऑप्शन बी है लेह और कुल्लू, ऑप्शन सी स्पीति और शिमला, अथवा ऑप्शन डी लद्दाख और शिमला। यहाँ से बता दूं कल आपको ज्योग्राफी का भी लेक्चर मिलना शुरू हो जाएगा कल से। अल्टरनेट डे पे अब हम डिस्कस करेंगे लगातार, सब्जेक्ट्स को सारे ख़त्म करना है ना भाई। चलिए आप अपना आंसर बताइए जल्दी से। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। यह जो अटल सुरंग अथवा रोहतांग पास है यह जो है मनाली से लेह को जोड़ता है, ठीक। और कुछ खास इसके बारे में जानने की जरूरत नहीं, हिमाचल में है, बस इतना जानिए, हिमाचल ठीक है, हिमाचल के रोहतांग दर्रे का ही नाम बदल करके क्या रख दिया गया? अटल अटल सुरंग, अटल सुरंग, अटल वाजपेयी नहीं, अटल सुरंग रख दिया गया इसका नाम अब बदल करके। ठीक है, याद रहेगा ना। हाँ, टोटल लंबाई की बात करें तो अपनी कुल 8.8 किलोमीटर की लंबाई के साथ जो है यह दुनिया के सब, यह दुनिया की जो है सबसे लंबी सुरंग है। ठीक है, इतना ध्यान में रखिए आप। चलिए, जिसका निर्माण कितने मीटर की ऊंचाई पर किया गया? 3600 मीटर की ऊंचाई पर किया गया इसका निर्माण। ठीक है, आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है ए 14 सितंबर, बी 10 जनवरी, सी 24 जनवरी अथवा डी 1 फरवरी। चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। कब? 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। और 14 सितंबर को आपको बता दूं तो 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है। 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है। वहीं 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। ठीक है, बाकी कुछ खास इसके बारे में तथ्य नहीं है। हाँ, इसको पहली बार 10 जनवरी 1975 को नागपुर में आयोजित किया गया था, यह जानते रहिए, 10 जनवरी 1975 को। ठीक है, 2006 से पहली बार बनाया, 2006 से मनाया जा रहा है। ठीक है, 2006 से मनाया जा रहा है। और 10 जनवरी 1975 को नागपुर में आयोजित प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन के वर्षगांठ के उपलक्ष्य में, ठीक 10 जनवरी को मनाया गया। 10 जनवरी 1975 को नागपुर में प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था, उसी की वर्षगांठ के उपलक्ष्य में 2006 से इसे कंटिन्यूअसली मनाया जा रहा है। ठीक है, और इसको वर्ल्ड में जो है भारतीय दूतावासों के माध्यम से मनाया जाता है। बाकी और कुछ इतना विशेष नहीं है। आइए चलते हैं सीधा अगले प्रश्न की तरफ अपने। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि हाइड्रोजन संचालित रेल इंजन विकसित करने वाला एकमात्र देश कौन सा है? ऑप्शन है ए चीन, बी भारत, सी जर्मनी अथवा डी संयुक्त राज्य अमेरिका। चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी जर्मनी। ठीक, जर्मनी द्वारा जो है पहली हाइड्रोजन संचालित रेल इंजन का विकास किया गया। एक चीज़ मैं आपको अलग से बताऊं तो देखिए, भारत की जो इंडियन रेलवे की एक यूनिट ऑर्गेनाइजेशन है I R O F, I R O F, ठीक है, पूरा नाम क्या है I R O F का? तो पूरा नाम है इसका Indian railway, Indian railway organisation for alternative fuels. ठीक है, इसके द्वारा ना 107वीं विज्ञान कॉन्फ्रेंस में, इतना डिटेल में नहीं, 107वीं किस विज्ञान कॉन्फ्रेंस में, तो उस विज्ञान कॉन्फ्रेंस में यह अनाउंसमेंट किया गया था कि यह भी जो है भारत में हाइड्रोजन ईंधन से से चलने वाली इंजन को बनाएगा। कब तक? 2021 तक। बाकी देखने वाली बात होगी कि यह 2021 तक विकसित करता है या कि नहीं करता है। ठीक है, आइए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में चलते हैं, चर्चा करते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए थोड़ा थोड़ा शॉर्ट में बताना मजबूरी है, क्योंकि ऐसे पेपर डिस्कस करने लगेंगे तो छः छः घंटे, तीन तीन चार घंटे, चार चार घंटे का एक लेक्चर बनेगा और आप सीधा बाइकाट मार जाएंगे। इसी वजह से शॉर्ट में चलना पड़ता है। ठीक है, अभी देखिए ऐसे ही 20 से 25 मिनट हो चुके हैं हमारे, ऑलरेडी 20 मिनट हो चुके हैं। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक विश्व आर्थ वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है। और कथन दो है कि वर्ष 2019 की तुलना में वर्ष 2020 के संस्करण में भारत के स्थान में बहुत कमी आई है। बताना है आपको कि कौन सा कथन सही है। ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, अथवा डी न तो एक न ही दो। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, न तो एक न तो दो। सबसे पहले इस सूचकांक की बात करते हैं, इंग्लिश में इसका नाम देखते हैं। सबसे पहला काम ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स, इसको जारी कौन करता है? वर्ल्ड वाइड वर्ल्ड विश्व इकोनॉमिक आर्थिक मंच नहीं, ठीक है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसे जारी नहीं करता है, इसको जारी करता है INSEAD, I N S E I N S E A D, ठीक, इनसीड के माध्यम से इसको जारी किया जाता है। किसको? वैश्विक प्रतिस्पर्धा, वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक, ठीक, प्रतिभा पर ध्यान देते चलिए, ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स को इंसीड के द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। और इंसीड कैसी संस्था है? तो इंसीड जो है यह संयुक्त राष्ट्र संघ के S D S D G लक्ष्यों का भागीदार देश भी है और साथ ही साथ इनका प्रमोटर्स या प्रायोजक भी है, ठीक है, प्रायोजक, ठीक है। इसके द्वारा वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक को जारी किया जाता है। बात करते हैं कथन दो के बारे में, तो 2019 की तुलना में भारत के रैंकों में सुधार हुआ है, ठीक है। 2019 में भारत की रैंक थी 80वीं, यानी कि 80, और 2020 में भारत की रैंक आती है वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक में 72, ठीक है, सुधार हुआ है ना। और इस बार की थीम क्या थी तो यह भी जानते चलिए। तो इस बार की थीम थी कृत्रिम बुद्धिमत्ता के युग में वैश्विक प्रतिस्पर्धा, ठीक है। क्या था थीम इस बार का? वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक का थीम इस वर्ष का क्या था? तो यह था कृत्रिम बुद्धिमत्ता के युग में वैश्विक वैश्विक प्रतिस्पर्धा, ठीक है, global talent in the age of artificial intelligent, ठीक है।
भारत की रैंक में सुधार हुआ है, ठीक। 2019 में 80 में 80 नंबर पे था भारत, 2020 में भारत का नंबर आ गया बहत्तर, ठीक है। और एक चीज़ बतानी थी आपको, हाँ, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम या फिर डब्ल्यू ई एफ के बारे में जानते चलिए, तो इसके द्वारा जो है वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक जारी किया जाता है, प्रतिभा नहीं, वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो यह सूचकांक जारी किया जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा, ठीक। हाँ, अगर ब्रिक्स कंट्रीज़ की बात करें इस रैंकिंग में वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक में अगर ब्रिक्स कंट्रीज़ की बात करें तो रसिया का आया था रैंक 48, चाइना का रैंक था इसमें 42, साउथ अफ्रीका या दक्षिण अफ्रीका की रैंक थी 70 और इसी के साथ साथ ब्राज़ील का रैंक था, ब्राज़ील का रैंक है 80 और भारत का आपने बता ही दिया आपको कि 72, तो भारत चौथे नंबर पर था। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। यहाँ पूछा जा रहा है कि जैन दर्शन के अनुसार सृष्टि की रचना एवं पालन पोषण, ऑप्शन है ए सार्वभौमिक सत्य से हुआ है, बी सार्वभौमिक आत्मा से हुआ है, सी सार्वभौमिक आस्था से, आस्था से हुआ है अथवा डी सार्वभौमिक विधान से हुआ है। चलिए इसके बारे में अभी पूरा पूरा एक सीरीज आई हुई है, उसे आप देखिए। इसका सही आंसर है, इनका मानना था कि संसार जो है नित्य और नश्वर है, नित्य और शाश्वत है, संसार नश्वर है, शाश्वत है, ठीक। मतलब यह न कभी नष्ट होगा न इसको किसी ने बनाया था। थोड़ा शॉर्ट में अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं कि मौर्य काल के दौरान सीता शब्द का क्या अर्थ था। ऑप्शन है ए बंजर भूमि, सी बी एक देवी, सी एक धार्मिक संप्रदाय अथवा डी राजभूमि से राजस्व। चलिए इसका सही अर्थ है, सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक। राजभूमि से जो राजस्व मिलता था उसको सीता कहते थे। राजभूमि यानी राजा की जो निजी भूमि होती थी उससे जो राजस्व मिलता था उसको सीता कहा जाता था। और इसके अलावा जो सीता इकट्ठा करता था या एकत्रित करता था उसको क्या बोलते थे, या यूँ कहें कि सीता का मैनेजमेंट करने वाला या सीता के प्रबंधन करने वाले को सीता अध्यक्ष कहा जाता था, ठीक है। ऐसे राजस्व को प्रबंधित करने वाले को सीता अध्यक्ष कहा जाता था और ऐसे राजस्व को सीता कहा जाता था, ठीक। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि शूद्रक का रचित मृच्छकटिकम नामक कृति की, शूद्रक द्वारा रचित, ठीक, शूद्रक द्वारा रचित मृच्छकटिकम नामक कृति को, कृति की विषय वस्तु क्या है। ऑप्शन है ए, एक फिर से पढ़ता हूँ, थोड़ा इधर उधर हो गया। शूद्रक द्वारा रचित मृच्छकटिकम नामक कृति की विषय वस्तु क्या है। ऑप्शन है ए एक धनी व्यापारी और एक गणिका का प्रेम प्रसंग। ऑप्शन बी है कि एक गुप्त शासक और कामरूप की राजकुमारी का प्रेम प्रसंग। ऑप्शन सी है कि पश्चिमी भारत के शक क्षत्रपों पर चंद्रगुप्त जीत, चंद्रगुप्त द्वितीय की विजय अथवा ऑप्शन डी समुद्रगुप्त के सैन्य अभियान एवं वीरोचित कार्य।
चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक, शूद्रक द्वारा रचित मृच्छकटिकम, जिसका अर्थ होता है मिट्टी की गाड़ी। क्या अर्थ होता है मृच्छकटिकम का? मृच्छकटिकम का अर्थ होता है मिट्टी की गाड़ी। ठीक है, मृच्छकटिकम का अर्थ मिट्टी की गाड़ी होता है। अब यहाँ से देखिए तो बसंत सेना नाम की एक गणिका थी इसमें, जो कि नायिका थी इस कथा की, और एक व्यापारी था जिसका नाम था चारुदत्त। इन्हीं की यह कहानी है। चारुदत्त अपना हीरो था, बसंत सेना हीरोइन। ठीक, याद हो गया। और यह रचना की गई थी शूद्रक के द्वारा, रचना का नाम था मृच्छकटिकम। इन दोनों के प्रेम प्रसंगों के बारे में बात की गई है। हाँ, इसमें मुख्य रूप से इनके बारे में बात करते करते शूद्रक द्वारा कुछ चीज़ें बताई गई थी, जैसे कि उज्जैनी में उस समय कुछ शूद्र अधिकारी भी हुआ करते थे, मतलब शूद्रों की स्थिति अब पहले से बढ़िया थी। ठीक, आइए नेक्स्ट बात करते हैं गुप्त काल के दौरान की। ठीक है, गुप्त काल के दौरान की बात हो रही है यहाँ मृच्छकटिकम में, गुप्त काल के समय की बात हो रही है, मौर्य मत लगाइएगा कहीं पर। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि मुगल काल के निम्नलिखित युद्धों का सही कालानुक्रम क्या है। ऑप्शन है ए चौसा का युद्ध, बी ए चौसा का युद्ध, घाघरा का युद्ध, सामूगढ़ का युद्ध या खानवा। ऐसे आप स्वयं पढ़िए, मैं पढ़ूंगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। जैसे बी पढ़ता हूँ घाघरा का युद्ध, खानवा का युद्ध, चौसा का युद्ध, सामूगढ़ का युद्ध, सी सामूगढ़ का युद्ध, खानवा का युद्ध, चौसा का युद्ध या घाघरा का युद्ध, अथवा डी खानवा का युद्ध, घाघरा का युद्ध, चौसा का युद्ध या सामूगढ़ का युद्ध। है कि नहीं? मैं तो सभी युद्धों के बारे में बात कर रहा हूँ, आपको समझ में ही नहीं आ रहा होगा, युद्ध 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 कंफ्यूज हो गए होंगे। तो वीडियो को पॉज करके फटाक से पढ़िए और अपना आंसर टिक करिए। चलिए, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ठीक, सबसे पहले होता है खानवा का युद्ध, उसके बाद घाघरा का युद्ध, फिर चौसा का युद्ध और उसके बाद सबसे अंत में सामूगढ़ का युद्ध। चलिए सबके बारे में थोड़ा थोड़ा जान भी जानते हुए चलते हैं यहाँ से, हालांकि हिस्ट्री वाले सीरीज में बात करेंगे ही। खानवा का युद्ध किसके किसके बीच हुआ था? तो सबसे पहले यह हुआ था पंद्रह पंद्रह सौ सत्ताईस में। किसके किसके बीच हुआ था? तो राणा सांगा और प्लस बाबर। ठीक है, परिणाम राणा सांगा हार गए थे और बाबर जीत गया था। बात करते हैं घाघरा के युद्ध के बारे में। तो घाघरा का युद्ध हुआ था कब? यह हुआ था पंद्रह सौ उनतीस में। ठीक, किसके किसके बीच हुआ था? तो घाघरा का युद्ध हुआ था बाबर प्लस लोधी। ठीक, महमूद लोधी, महमूद लोधी के बीच हुआ घाघरा का युद्ध। फिर बात करते हैं चौसा के युद्ध की। तो चौसा का युद्ध किसके किसके बीच हुआ था? तो यह कब हुआ था सबसे पहले? तो यह हुआ था पंद्रह सौ उनतालीस में। किसके किसके बीच हुआ था? तो यह हुआ था हुमायूं हुमायूं प्लस शेरशाह सूरी, शेरशाह सूरी। इसी युद्ध को जीतने के बाद इसने जो है सुल्तान की उपाधि धारण कर ली थी, सुल्तान आदिल, शेरशाह सूरी। ठीक, परिणाम हुमायूं हार गया था, शेरशाह सूरी जीत गया था। हाँ, घाघरा का युद्ध के बारे में एक चीज़ और जान लीजिए कि यह बाबर की अंतिम लड़ाई थी, घाघरा का युद्ध। ठीक, चलिए खानवा के युद्ध, कहाँ कौन से युद्ध की बात कर रहे हो रही थी हमारी? चौसे के, चौसा का युद्ध ना, तो चौसा का युद्ध हुमायूं एवं शेरशाह सूरी के मध्य पंद्रह सौ उनतालीस में लड़ा गया था, जिसमें हुमायूं हार गया था, शेरशाह जीत गया था और जीतने के बाद ही शेरशाह ने सुल्तान आदिल की उपाधि को धारण किया था। नेक्स्ट और लास्ट सामूगढ़ के युद्ध के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपके लिए। यह होता है सोलह सौ अट्ठावन में औरंगजेब एक साइड था और कौन था बताइए? औरंगजेब प्लस मुराद बख्श एक साइड में थे, ठीक, और इनका युद्ध होता है इनके अपने ही भाई दारा शिकोह से राजगद्दी को पाने के लिए, दारा शिकोह से। परिणाम दारा शिकोह हार गया था। ठीक है, तो 1527 में खानवा का युद्ध राणा सांगा और बाबर के बीच हुआ। पंद्रह सौ उनतीस, पंद्रह सौ उनतीस में जो है बाबर और महमूद लोदी के बीच होता, युद्ध होता है घाघरा में। और चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस में हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच हुआ, जिसमें हुमायूं हारता है और शेरशाह सूरी सुल्तान आदिल की उपाधि धारण करता है। वहीं सामूगढ़ का युद्ध जो है औरंगजेब मुरा औरंगजेब मुराद बख्श और औरंगजेब मुराद बख्श की संयुक्त सेनाओं के साथ दारा शिकोह का होता है। ठीक है, दारा शिकोह का युद्ध होता है औरंगजेब और मुराद बख्श की संयुक्त सेनाओं के मध्य सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में। परिणाम दारा शिकोह हार गया था। इन दोनों युद्धों के परिणाम बाबर जीत गया था। ठीक, चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि दक्षिण भारत के होयसल वंश के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि होयसल वंश की राजधानी द्वार समुद्रम थी। कथन दो है कि नृपकाम द्वितीय होयसल वंश का संस्थापक था और कथन तीन है कि द्वार समुद्रम का वर्तमान नाम हलेबीड है या हैलेबीड इसे बोला जाता है। ठीक है, उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है यह बताना है आपको। ऑप्शन है ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो और तीन, ऑप्शन सी एक दो और तीन और ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि यह तीन के तीनों कथन ही सही है। ठीक, होयसल वंश की राजधानी द्वार समुद्रम थी। नृपकाम द्वितीय नाम याद करते चलिए, यही मिल गया तो क्या जरूरत है लिखने की। नृपकाम द्वितीय द्वारा जो है होयसल वंश की स्थापना की गई थी। ठीक है, और बाकी कब स्थापना की गई थी तो यहाँ से देख लीजिए, ग्यारह सौ इक्कीस ईस्वी में जो है नृपकाम द्वितीय द्वारा होयसल वंश की राजधानी द्वार ग्यारह सौ इक्कीस ईस्वी के दौरान जो है होयसल वंश की राजधानी द्वार समुद्रम थी। ठीक है, बाकी होयसल वंश जो है अपने कला के लिए प्रसिद्ध था। ठीक है, ज़्यादातर आर्ट एंड कल्चर में आपको इसके बारे में पढ़ने को मिलेगा। हाँ, नृपकाम द्वितीय जो है यह विष्णुवर्धन शासन के दौरान राजनीतिक रूप से महत्वपूर्ण हो गया था, ठीक है। इस वंश की स्थापना ही राजनीतिक रूप से महत्वपूर्ण हो गई थी जब विष्णु वंश वर्धन का शासनकाल चल रहा था, ठीक है। बाकी डिटेल मैं इसकी आपको पूर्वालोकन वाली सीरीज में ही बता पाऊंगा। यहाँ जैसे जैसे बढ़ रहा हूँ वैसे वैसे और वीडियो लंबी होती जा रही है, यही समस्या हो रही है, मैं शॉर्ट करने में समझ रहे होंगे आप लोग। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 68 है कि तुलसीदास के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है। ऑप्शन है ए, वे अकबर और जहांगीर के समकालीन थे। ऑप्शन बी है उन्होंने संस्कृत भाषा में रामचरितमानस लिखा। ऑप्शन सी है कि अबुल फजल के आईने अकबरी में इनका उल्लेख मिलता है। और ऑप्शन डी है कि वे दरबारी कवि नहीं थे। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक। उन्होंने संस्कृत भाषा में रामचरितमानस नहीं लिखा था। रामचरितमानस किस भाषा में है? रामचरित भाषा है, राममानस है अवधी भाषा में, ठीक है। बाकी इनके बारे में अबुल फजल के आईने अकबरी में भी चर्चा की गई है। वे किसी दरबार में से संबंधित नहीं थे। इनका निवास था अधिकांशतः बनारस या वाराणसी। बनारस ही लिख देता हूँ, बनारस में इनका निवास था, बनारस, ठीक, अधिकांशतः इनका निवास स्थल था। और अकबर और जहांगीर के समकालीन थे तुलसीदास, ठीक है ना। आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है टंका नामक सिक्के के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि टंका सोने का सिक्का था। दूसरा, इसकी शुरुआत अलाउद्दीन खिलजी ने की थी। बताना है आपको कि उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है। ऑप्शन है ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, ऑप्शन डी न तो एक और न ही दो। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि यह दोनों कथन ही गलत है। पहली चीज़ तो टंका जो है यह एक चांदी का सिक्का था। किसका सिक्का था? टंका। टंका चांदी का सिक्का था, ठीक। दूसरी चीज़, इसकी शुरुआत अलाउद्दीन खिलजी ने नहीं की थी, इसकी शुरुआत की थी सल्तनत काल में इल्तुतमिश ने, ठीक। इल्तुतमिश ने इसकी शुरुआत सल्तनत काल में ही कर दी थी। यह चांदी का सिक्का था, इल्तुतमिश ने इसकी शुरुआत कर दी थी। इसके अलावा एक अन्य सिक्का भी जारी किया जाता था, किया गया था जो कि तांबे का था और इसको क्या बोला जाता था? जीतल, ठीक है। <coughs> और इस सिक्के को भी इल्तुतमिश के द्वारा ही चालू किया गया था, ठीक है। टंका और जीतल दो प्रकार के सिक्के इल्तुतमिश के द्वारा चलाए गए थे, ठीक, जिसमें टंका चांदी के सिक्के हुआ करते थे, वहीं जीतल जो है यह तांबे के सिक्के थे। आइए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड द्वारा जो है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार प्रस्ताव निम्नलिखित में से किससे संबंधित थे? ऑप्शन है ए सांस्कृतिक सुधार, बी सामाजिक सुधार, सी संवैधानिक सुधार अथवा डी पुलिस रक्षा सुधार।
चलिए लेक्चर ठीक है, अभी थोड़ी देर और बैठा जा सकता है कि नहीं? चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, संवैधानिक सुधारों से संबंधित था मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार प्रस्ताव। ठीक, 20 अगस्त 1917, ये डेट याद रखिए, 20 अगस्त 1917। भारत सचिव थे उस समय मॉन्टेग्यू और वायसराय था लॉर्ड चेम्सफोर्ड। ठीक, इनके द्वारा इन सुधारों की घोषणा या प्रस्तावित किए गए और लागू कब से हुआ? भारत परिषद अधिनियम 1919 के माध्यम से मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार जो प्रस्तावित हुए थे 20 अगस्त 1917 को, वह लागू कर दिए गए। इनमें मुख्यतया क्या था? तो इनमें सबसे पहली चीज़ और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ थी कि अब प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली को लगा दिया गया। प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली को लगा दिया गया <coughs> लगा दिया गया था। ठीक है, साथ ही साथ विषयों को कुछ क्षेत्रों में बांटा गया। द्वैध शासन का मतलब दो विषय बना दिए गए, एक तो हस्तांतरित और दूसरे था आरक्षित। आरक्षित विषयों में मुख्य रूप से शामिल थे आपके कौन-कौन से विषय बताऊं? तो देखिए, आरक्षित में शामिल थे मुख्य रूप से विषय वित्त, कानून, सेना और पुलिस। वहीं अगर बात की जाए हस्तांतरित में, तो हस्तांतरित में शामिल थे लोक व्यवस्था, मतलब काम आप करिए पैसा वो रखेंगे, लोक व्यवस्था, शिक्षा, कृषि और अन्य विषय शामिल थे। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, बाकी बातें उन सब लेक्चर्स में चल रही लगातार। ठीक है, पूर्वावलोकन सीरीज के लेक्चर में लगातार चल रही और आगे भी चलती रहेंगी। फिलहाल हम वहाँ प्राचीन इतिहास को ही डिस्कस कर रहे हैं, सोचिए कितना डिटेल में चल रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 78 और पेपर के पहले ही खत्म करेंगे, निश्चिंत रहिए इस बारे में। सबसे पहली बात आपको बता दूं, बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में, क्वेश्चन नंबर 71 की कि महारानी विक्टोरिया ने किस वायसराय के कार्यकाल के दौरान कैसरे हिंद की उपाधि धारण की थी। ऑप्शन है A Lord Northbrook, B Lord Lytton, C Lord Ripon अथवा डी लॉर्ड डलहौजी। चलिए, इसका सही आंसर है option number B, Lord Lytton के कार्यकाल में। देखिए, इन्होंने उपाधि कब धारण की थी? 1876 में कैसरे हिंद की उपाधि महारानी विक्टोरिया ने धारण कर ली थी। ठीक है, और लॉर्ड लिटन का कार्यकाल कब से कब तक था? तो यह था 1876 से लेकर के 1880 तक। बस चीज़ें क्लियर हो गई। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित घटनाओं को सही कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। पहला है असहयोग आंदोलन, दूसरा अहमदाबाद मिल हड़ताल, तीसरा चंपारण सत्याग्रह और चौथा खेड़ा सत्याग्रह। अब इन ऑप्शंस को पढ़िए, वीडियो को पॉज करके, और इनको सही से मैच कराइए।
चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। बात कर लेते हैं सबके बारे में, सबका सन मैं बता देता हूँ आपको। तो देखिए, चंपारण सत्याग्रह की सबसे पहले बात करते हैं, तीसरे नंबर सबसे आगे है ना, तो 1917 में, ठीक। वहीं अब अहमदाबाद मिल हड़ताल की जब बात आती तो यह फरवरी या मार्च, फरवरी या मार्च 1918 में हुआ था, ठीक। नेक्स्ट कौन आता है, चौथे नंबर पर आता है खेड़ा सत्याग्रह। खेड़ा सत्याग्रह कब हुआ था? तो खेड़ा सत्याग्रह की एग्जैक्ट डेट है 22 मार्च 1918। डेट इसीलिए इन दोनों की बताई गई। अहमदाबाद मिल हड़ताल फरवरी और मार्च के शुरुआत में ही हो गया था, वहीं खेड़ा सत्याग्रह 22 मार्च 1918 को। तो असहयोग आंदोलन कब हुआ था? असहयोग आंदोलन होता है 1920 से लेकर के 1922 के मध्य, ठीक है। अहमदाबाद मिल हड़ताल फरवरी मार्च 1918, ऐसे चले क्रम से। चंपारण सत्याग्रह 1917, अहमदाबाद मिल हड़ताल फरवरी मार्च 1918, वहीं खेड़ा सत्याग्रह 27 मार्च 1918, तो असहयोग आंदोलन 1920 से 1922 तक चला। आइए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि नेहरू रिपोर्ट के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि नेहरू रिपोर्ट का मसौदा तैयार करने वाली समिति में जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस और तेज बहादुर सप्रू शामिल थे। कथन दो है कि इसने भारत के लिए औपनिवेशिक स्वराज व्यवस्था का सुझाव दिया था और कथन तीन है कि इसने भारतीयों के लिए मौलिक अधिकारों का सुझाव दिया था। आपको बताना है कि उपयुक्त में से कौन से कथन सही नहीं है। ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल दो और तीन, सी एक दो और तीन और डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक, देखिए नेहरू रिपोर्ट में जवाहरलाल नेहरू शामिल नहीं थे। ठीक, कौन था नेहरू की जगह? मोतीलाल नेहरू थे ना, इसलिए इसका नाम नेहरू रिपोर्ट था, मोतीलाल नेहरू थे। ठीक, बाकी इस रिपोर्ट के बारे में तो कब आई थी यह रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी? यह रिपोर्ट आई 1988 में फरवरी, ठीक, फरवरी 1988 में मोतीलाल नेहरू द्वारा की अध्यक्षता में जिस समिति का गठन किया गया था उसकी रिपोर्ट के आधार पर ही जो रिपोर्ट बनी उसे ही नेहरू रिपोर्ट बोला गया। ठीक, इस समिति के सदस्यों की अगर बात करें तो सुभाष चंद्र बोस, टीबी सप्रू के अलावा एम एस सैनी, मंगल सिंह, अली इमाम, सारे नाम आप याद कर लीजिए, अली इमाम, शोएब कुरैशी, <coughs> जी आर प्रधान। ठीक, नेहरू रिपोर्ट में कौन कौन शामिल था? तो मोतीलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे। इसके अलावा सुभाष चंद्र बोस, टी बी सप्रू या तेज बहादुर सप्रू, एम एस सैनी, मंगल सिंह, अली इमाम, शोएब कुरैशी और जी आर प्रधान इसमें शामिल थे। ठीक, बाकी इसने भारत के लिए जो है औपनिवेशिक स्वराज व्यवस्था की मांग की थी और इसके द्वारा 19 मौलिक अधिकारों की मांग की गई थी। सर्वप्रथम कितने मौलिक अधिकारों की संख्या थी? 19 मौलिक अधिकार, जिसमें मुख्य रूप से बात करें तो महिलाओं के लिए समान अधिकारों की बात की गई थी, महिलाओं के लिए समान अधिकारों की बात की गई थी पुरुषों के समान। ठीक, वहीं सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार की बात की गई थी। सार्वभौमिक वयस्क, देखिए कितने पहले से यह लोग जागरूक थे हमारे यहाँ के लोग, मताधिकार की बात की गई। इसके अलावा बात की गई थी संघ भी बना सकते हैं, यानी कि संघ बनाने के अधिकारों की भी बात उस समय की गई थी। ठीक है, आइए अगले लेक्चर की तरफ, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि फ्रॉग फोन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि यह दुनिया का पहला सौर चालित रिमोट सर्वेक्षण उपकरण है जो वैज्ञानिकों को जंगली मेढकों की निगरानी करने में सक्षम बनाता है। और कथन दो है कि यह किसी भी मेढक तालाब में स्थापित किया जा सकता है जहां थ्री जी और फोर जी सेलुलर नेटवर्क उपलब्ध हों। बताना है आपको कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन है ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, और ऑप्शन डी न तो एक न ही दो। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। देखिए सबसे पहले तो बात कर लेते हैं फ्रॉग फोन के बारे में थोड़ा सा नॉन टेक्निकल लैंग्वेज में। यह एक प्रकार की डिवाइस है, जैसे मान लीजिए यह कोई तालाब है, इसमें मेढक रहते हैं। मेढक होता क्या है, ज़्यादातर रात में ही एक्टिव रहते हैं। ठीक, अब भैया जब ये रात में एक्टिव हैं तो रात में इनको देखने के लिए, इन पर अध्ययन करने के लिए आपको रात में वहाँ जाना होगा। तो इस समस्या से को सुलझाने के लिए एक यह डिवाइस बनाई गई जिसका नाम है फ्रॉग फोन। ठीक, इस डिवाइस को क्या किया गया, यह सौर संचालित है, यानी कि सूर्य की ऊर्जा से ही चलता है। इसको तालाब में ही स्थापित कर दिया गया। ठीक, अब यह डिवाइस करती क्या है, तो यह जो है मैसेज के माध्यम से, ठीक है, कनेक्टेड रहती है कि एक कोड रहता है या उसको आप जिसके पास जो यूज़र है इसका, वह एक कोड सेंड करता है अपने मोबाइल से इस डिवाइस में, और यह डिवाइस बदले में रिप्लाई करती है। कैसा रिप्लाई करती है, तो तालाब में जो टेम्परेचर है उसके बारे में, ठीक, यानी कि वाटर टेम्परेचर को, उसके अलावा वहाँ का जो इकोलॉजिकल सिस्टम इस समय बना हुआ है उसके बारे में, ठीक है, और साथ ही साथ अपनी बैटरी या बैटरी के वोल्टेज के बारे में भी इंफॉर्मेशन भेजती है। जो उसे मैसेज भेजता है उसको टेक्स्ट के रूप में वापस भेज देती है कि भैया ये ये चीज़ आई है। जैसे नहीं ऑटोमेटिक डिवाइसें होती हैं, आप कहीं कस्टमर केयर पे कॉल कर कस्टमर केयर पे कॉल करते हैं तो एक दबाओ दो दबाओ ऐसे चलता रहता है, उसी प्रकार से यह डिवाइस काम करती है जिसका नाम फ्रॉग फोन रखा गया। ठीक है, अब जब मैसेज वगैरह भेज रहा है तो जाहिर सी बात है किसी नेटवर्क की ज़रूरत होगी, तो वह नेटवर्क थ्री जी या फोर जी आप कोई भी ले सकते हैं। ठीक, समझ गए होंगे मेरे ख्याल से। चलिए फ़िलहाल लेक्चर्स को या लेक्चर को आज यहीं ख़त्म करते हैं, थोड़ा ज़्यादा बड़ा नहीं करते हैं, समय काफ़ी हो रहा है। आप लोग तो पता नहीं शायद सुबह देख रहे होंगे इसको। चलिए thank you, thank you very much for discussion. Next lecture में हम आगे से बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 75 से। कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को जल्दी से जल्दी डिस्कस किया जाए। चलिए thank you, thank you very much for discussion.